नमस्कार दोस्तों, Electrical Technician चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज का वीडियो हमारा star delta starter के control wiring के बारे में है। दोस्तों, किसी भी मोटर को star delta starter द्वारा स्टार्ट करने के लिए हमें तीन कॉन्टेक्टर की ज़रूरत पड़ती है। पहला तो स्टार कॉन्टेक्टर, दूसरा डेल्टा और एक हमारा मेन कॉन्टेक्टर होता है, ठीक है। अब इन्हीं तीनों कॉन्टेक्टर के द्वारा हम मोटर को स्टार्ट और स्टॉप करते हैं, ठीक है। अब देखिए, हमारा जो star delta starter होता है उसमें हमें एक timer का भी प्रयोग करना पड़ता है, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पर हम एक timer ले लेते हैं, ठीक है दोस्तों। हमारा जो मोटर होता है उसके प्रोटेक्शन के लिए हम एक ओवरलोड रिले का उपयोग करते हैं, ठीक है। तो ये हमारा ओवरलोड रिले हो गया। अब यदि हमें मोटर को बंद करना हो तो बंद करने के लिए हम यहाँ पर एक स्टॉप पुश बटन का उपयोग करते हैं। दोस्तों, स्टॉप पुश बटन में एनसी कॉन्टैक्ट का उपयोग करते हैं, ठीक है। उसके बाद मोटर को स्टार्ट करने के लिए एक स्टार्ट पुश बटन का उपयोग करते हैं, ठीक है। तो ये जो रेड वाली पुश बटन है वो हमारा स्टॉप पुश बटन हो गया और ग्रीन वाली पुश बटन हमारा स्टार्ट पुश बटन हो गया, ठीक है। अब हमें इसका control wiring करना है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पर एक कंट्रोल एमसीबी ले लेंगे, ठीक है दोस्तों। अब जो हमारा कंट्रोल एमसीबी है इसी में से पावर सप्लाई ले जाके हमारे जितने भी इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट है उसको कंट्रोलिंग करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हमारा जो एमसीबी है इसके इनकमिंग टर्मिनल पे पावर सप्लाई को कनेक्ट कर देते हैं, ठीक है। तो हमने यहाँ पर फेज सप्लाई और न्यूट्रल सप्लाई लेके आ गए, ठीक है। अब जो हमारा एमसीबी है इसके आउटगोइंग वाले टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करके हम क्या करेंगे कि हमारा जो ओवरलोड रिले का पंचानवे नंबर टर्मिनल है उसके साथ कनेक्ट कर देंगे। आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, ये हमारा ओवरलोड रिले का पंचानवे नंबर टर्मिनल है, ठीक है। उसके बाद ये जो हमारा ओवरलोड रिले का 96 नंबर टर्मिनल है इसमें से एक वायर को कनेक्ट करके हमारा जो स्टॉप पुश बटन है उसमें कनेक्ट करेंगे। दोस्तों याद रखना, पंचानवे नंबर टर्मिनल और छियानवे नंबर टर्मिनल ये एनसी कॉन्टैक्ट होते हैं, ठीक है। और हमें मोटर के प्रोटेक्शन के लिए एनसी कॉन्टैक्ट ही यूज़ करना होता है, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे कि ये जो 96 नंबर टर्मिनल है उसमें से एक वायर को कनेक्ट करके हमारा जो स्टॉप पुश बटन है उसके साथ कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। अब जो हमारा स्टॉप पुश बटन है उसके आउटगोइंग टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करके हमारा जो स्टार्ट पुश बटन है उसके इनकमिंग टर्मिनल पे कनेक्ट कर देंगे, ठीक है दोस्तों। अब देखिए, अब जो हमारा स्टार्ट पुश बटन है उसमें से एक वायर को कनेक्ट करके हमारा जो मेन कॉन्टेक्टर है उसके ए वन टर्मिनल पे पावर सप्लाई को देना है। दोस्तों ए वन टर्मिनल पे हमें फेज सप्लाई देना पड़ता है और जो ए टू टर्मिनल होता है उस पर हमें न्यूट्रल सप्लाई देना पड़ता है, ठीक है दोस्तों। ए वन और ए टू टर्मिनल कॉन्टेक्टर के कोयल के टर्मिनल होते हैं, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे कि ये जो हमारा स्टार्ट पुश बटन है उसमें से एक वायर को कनेक्ट करके हम ए वन टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। अब हमें इस कॉन्टेक्टर को न्यूट्रल सप्लाई देना है। तो हम क्या करेंगे कि ये जो हमारा एमसीबी है इसके इस टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करके हमारा जो ए टू टर्मिनल है यानी कि मेन कॉन्टेक्टर का ए टू टर्मिनल है उसमें कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हमने मेन कॉन्टेक्टर को फेज सप्लाई और न्यूट्रल सप्लाई दोनों दे दी है। दोस्तों अब हमें इस मेन कॉन्टेक्टर को होल्ड करने के लिए होल्डिंग सर्किट बनाना है, ठीक है। तो होल्डिंग सर्किट के लिए क्या करेंगे कि ये जो हमारा मेन कॉन्टेक्टर है इसका एनओ कॉन्टैक्ट का उपयोग करेंगे, यानी कि तेरह नंबर टर्मिनल और चौदह नंबर टर्मिनल का उपयोग करेंगे, ठीक है।
तो हम क्या करेंगे, यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करके हमारे जो चौदह नंबर का टर्मिनल है उसमें कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। अब हमें क्या करना है कि ये जो तेरह नंबर का टर्मिनल है उसमें से एक वायर को लेके हमारा जो ए वन टर्मिनल है उसमें कनेक्ट कर देना है, ठीक है। तो हमने क्या किया, यहाँ पे एक वायर को लूप कर दिया। तो ये जो आप wiring देख रहे हैं ये हमारा DOL starter का wiring है, ठीक है। इस प्रकार से हम DOL starter का wiring करते हैं। अब हमें star delta starter में इसको कन्वर्ट करना है, तो कैसे करेंगे? तो देखिए दोस्तों, ये जो हमारा timer है इसमें पावर सप्लाई स्टार्ट कमांड देने के बाद ही जाना चाहिए, ठीक है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे कि ये जो हमारा स्टार्ट पुश बटन है उसके आउटगोइंग टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करके हमारा जो timer है उसके ए वन टर्मिनल पे कनेक्ट करना है। दोस्तों timer का ए वन और ए टू टर्मिनल उसमें हमें फेज सप्लाई और न्यूट्रल सप्लाई देना पड़ता है, ठीक है। दोस्तों timer का ए वन और ए टू टर्मिनल timer के कोयल के सप्लाई होते हैं, ठीक है। तो हम क्या करेंगे कि यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करके timer के ए वन टर्मिनल पे कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। अब जो timer का ए टू टर्मिनल है यहाँ पर है, ठीक है दोस्तों, यहाँ पे दिख नहीं रहा लेकिन timer का ए टू टर्मिनल यहाँ पर है, ठीक है। तो ए टू टर्मिनल पे हम क्या करेंगे कि एक वायर को यहाँ से कनेक्ट करके ए टू टर्मिनल पे कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा जो timer है उसको फेज सप्लाई और न्यूट्रल सप्लाई मिल गया, ठीक है। दोस्तों ये जो हमारा timer है इसमें दो ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट है, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ड्राइंग में एक कॉन्टैक्ट ये वाले हो गए और ये कॉन्टैक्ट ये वाले हो गए, ठीक है। दोस्तों ये जो हमारा timer है उसमें पंद्रह नंबर टर्मिनल और पच्चीस नंबर टर्मिनल कॉमन टर्मिनल है, ठीक है। और जो हमारा सोलह नंबर टर्मिनल है और छब्बीस नंबर टर्मिनल है ये हमारा एनसी कॉन्टैक्ट हो जाएंगे, ठीक है। और अठारह नंबर टर्मिनल और अट्ठाईस नंबर टर्मिनल ये हमारे एनओ कॉन्टैक्ट होते हैं, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे कि ये जो हमारा पच्चीस नंबर वाली कॉन्टैक्ट है उसको उपयोग करेंगे, ठीक है, यानी कि सेकेंड कॉन्टैक्ट का उपयोग करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे कि यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करके पच्चीस नंबर टर्मिनल पे कनेक्ट कर देंगे, यानी कि timer का जो ए वन टर्मिनल है उसमें से एक वायर को कनेक्ट करके हमारा जो पच्चीस नंबर टर्मिनल है उसमें लूप कर देंगे, ठीक है। अब क्या करेंगे दोस्तों, देखिए अब जो हमारा timer है उसका जो छब्बीस नंबर टर्मिनल है यानी कि ये वाली टर्मिनल, ठीक है, यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करके हमारा जो स्टार कॉन्टेक्टर है उसके ए वन टर्मिनल पे पावर सप्लाई पहुंचाना है, ठीक है। तो यहाँ पे हम पावर सप्लाई डायरेक्ट लेके नहीं जाएंगे, यहाँ पर हमें एक इंटरलॉकिंग यूज़ करना है। क्या इंटरलॉकिंग यूज़ करना है दोस्तों, देखिए ये जो हमारा डेल्टा कॉन्टेक्टर है इसको ऑन होने पे स्टार कॉन्टेक्टर में पावर सप्लाई नहीं जाना चाहिए। तो इसके लिए हम क्या करेंगे कि ये जो हमारा डेल्टा कॉन्टेक्टर है इसका एनसी कॉन्टेक्ट का उपयोग करेंगे। ये जो हमारा timer है उसके छब्बीस नंबर टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करके ये जो हमारा डेल्टा कॉन्टेक्टर है उसके एनसी कॉन्टेक्ट के साथ कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। अब जो एनसी कॉन्टेक्ट का आउटगोइंग टर्मिनल है यानी कि बाईस नंबर टर्मिनल, उस टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करके हमारा जो स्टार कॉन्टेक्टर है उसके ए वन टर्मिनल पे कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। अब जो हमारा स्टार कॉन्टेक्टर है उसको न्यूट्रल सप्लाई दे देते हैं, तो हम यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करके ए टू टर्मिनल पे कनेक्ट कर देंगे, ठीक है।
तो यहाँ पर जो हमारा स्टार कॉन्टेक्टर था उसको फेज सप्लाई और न्यूट्रल सप्लाई दोनों मिल गया। अब हमें डेल्टा कॉन्टेक्टर का कनेक्शन करना है, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे हम सबसे पहले क्या करते हैं कि जो हमारा डेल्टा कॉन्टेक्टर है उसका जो ए टू टर्मिनल है उस पर हम न्यूट्रल सप्लाई कनेक्ट कर देते हैं, ठीक है। अब बचा हमारा ए वन टर्मिनल। अब हमें इस ए वन टर्मिनल पे पावर सप्लाई पहुंचाना है। इसके लिए भी हम इंटरलॉकिंग यूज़ करेंगे। क्या इंटरलॉकिंग यूज़ करेंगे दोस्तों, देखिए जो हमारा स्टार कॉन्टेक्टर है इसका एनसी कॉन्टैक्ट के द्वारा हम पावर सप्लाई ए वन टर्मिनल पे लेके जाएंगे, ठीक है। इससे बेनिफिट ये होगा कि यदि हमारा स्टार कॉन्टेक्टर ऑन है तो डेल्टा कॉन्टेक्टर ऑन नहीं हो पाएगा। तो हमारा जो डेल्टा कॉन्टेक्टर है उसको पावर सप्लाई कहाँ से देते हो, देखिए जो हमारा timer है उसका जो एनओ कॉन्टैक्ट है यानी कि 28 नंबर टर्मिनल, ठीक है, इस टर्मिनल में से एक वायर को कनेक्ट करके हम क्या करेंगे कि हमारा जो स्टार कॉन्टेक्टर है उसके एनसी टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करके हमारा जो एनसी कॉन्टैक्ट है ये वाली, उसमें एक वायर को कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। अब जो हमारा एनसी कॉन्टैक्ट का आउटपुट टर्मिनल है यानी कि 21 नंबर टर्मिनल, ठीक है, उसमें से एक वायर को कनेक्ट करके हमारा जो डेल्टा कॉन्टेक्टर है उसके ए वन टर्मिनल पे कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। तो दोस्तों कुछ इस प्रकार से हमारे जो star delta starter होता है उसका control wiring करते हैं, ठीक है दोस्तों। दोस्तों ये जो हमारा star delta starter है वो कैसे वर्क करता है उसके बारे में भी आपको थोड़ा सा बता देता हूँ। देखिए यदि हमें इस star delta starter को ऑन करना है तो सबसे पहले हमारा जो एमसीबी है उसको ऑन करना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने एमसीबी को ऑन कर दिया। तो जैसे ही हम एमसीबी को ऑन करते हैं तो पावर सप्लाई यहाँ से होते हुए सीधा यहाँ तक, फिर हमारा जो मेन कॉन्टेक्टर है उसके एनओ टर्मिनल तक पहुँच जाती है, ठीक है। अब जितने भी वायर ग्लो नहीं है उनमें पावर सप्लाई नहीं रहेगा, ठीक है। अब हमें मोटर को स्टार्ट करना है। अब यदि हमें मोटर को स्टार्ट करना हो तो हम क्या करेंगे कि जो हमारा स्टार्ट पुश बटन है उसको प्रेस करेंगे। जैसे ही इसको प्रेस करेंगे तो पावर सप्लाई यहाँ से फ्लो होते हुए हमारा जो मेन कॉन्टेक्टर है उसके ए वन टर्मिनल पे चली जाएगी और यहाँ से वो एक वायर लूप है हमारे timer के ए वन टर्मिनल पे, ठीक है। तो, तो जो हमारा timer है उसमें भी पावर सप्लाई चली जाएगी, ठीक है। और जो हमारा timer है उसका जो एनसी कॉन्टैक्ट है उसके द्वारा पावर सप्लाई हमारा जो स्टार्ट कॉन्टेक्टर है उसके ए वन टर्मिनल पे भी पहुंच जाएगी। यानी कि मोटर को स्टार्ट करते ही हमारा मेन कॉन्टेक्टर, स्टार कॉन्टेक्टर और जो हमारा timer है वो तीनों के तीनों ऑपरेट हो जाएंगे। अब क्या होता है कि जो हमारा timer है उसमें पावर सप्लाई आने के बाद timer का काउंटडाउन स्टार्ट हो जाती है, ठीक है। और timer का काउंटडाउन कंप्लीट होने के बाद क्या होता है, इसके जो कॉन्टैक्ट है यानी कि N O N C contact है वो चेंज होता है, ठीक है। तो चेंज होते क्या होगा कि हमारा जो स्टार कॉन्टेक्टर था वो ऑफ हो जाएगी और डेल्टा कॉन्टेक्टर में पावर सप्लाई चली जाएगी, ठीक है। अब मान लो कि किसी कारण से मोटर ज़्यादा करंट लेने लगी, ठीक है, तो इस कंडीशन में क्या होगा कि हमारा जो ओवरलोड रिले है वो ट्रिप हो जाएगा, ठीक है। ट्रिप होते ही क्या होगा कि ये जो हमारा ओवरलोड रिले है इसका जो एनसी कॉन्टैक्ट है वो ओपन हो जाएंगे, ठीक है। इससे क्या होगा कि एनसी कॉन्टैक्ट के आउटपुट टर्मिनल से पावर सप्लाई आगे फ्लो नहीं हो पाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि पावर सप्लाई केवल यहाँ तक पहुँच रही है, इसके आगे नहीं जा पा रहा, ठीक है दोस्तों। तो कुछ इस प्रकार से हमारा जो star delta starter होती है वो वर्क करता है। I hope कि आपको ये video अच्छा लगा होगा। दोस्तों यदि आपको ये video अच्छा लगा तो प्लीज़ इस video पर लाइक, शेयर और कमेंट कर दीजिएगा। और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। इस video को देखने के लिए धन्यवाद।